आज हम लोग बुद्ध की शिक्षाओं के बारे में पढ़ेंगे। बुद्ध ने जो शिक्षा दी है उसके बारे में इस हिसाब से देखेंगे ताकि ये देखेंगे कि हम अपने जीवन में उन शिक्षाओं का कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं और हमें क्या सीखने की ज़रूरत है। अगर बौद्ध धर्म की शिक्षा को अगर मान लिया तो जीवन जो है वो खास करके छात्र जीवन है वो सफल हो जाता है। तो हम लोग इसलिए बुद्ध की शिक्षाओं को देखेंगे और बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे। तो हम पूरे बौद्ध कई किताबों को अगर हम लोग तरीके से अध्ययन करें और बौद्ध टीचिंग्स को समझें और जितने बौद्ध भिक्षुओं ने जो बोला है उन सबको अगर हम समझें तो इस हिसाब से सबसे सामान्य शब्दों में अगर हम लोग देखें कि बौद्ध शिक्षा क्या है तो तीन पिलर्स पे बौद्ध शिक्षा जो है टिकी हुई है। पहला पिलर जो है, जो पहला पिलर है इसका, वो हम इसको अगर हम लोग मानेंगे तो ये मानेंगे बुद्धि को। किसको मानेंगे? बुद्धि। बुद्धि यानी क्या? ज्ञान। ज्ञान, नॉलेज, जिसको हमेशा बढ़ाए जाने की ज़रूरत होती है। यानी कि बौद्ध की पहली शिक्षा जो है वो हमारे ज्ञान से जुड़ी है, जिसको कि निरंतर वे में डेवलप करना है। ऐसा नहीं कि जो आपने एक बार अर्जित कर लिया ज्ञान उसी से आप संतुष्ट हो जाएं, ऐसा नहीं है। ज्ञान को आपको बढ़ाते जाना है। छात्रों को भी ऐसा ही होना चाहिए कि अपने ज्ञान को रोके नहीं। बौद्ध धर्म की जो शिक्षा है वो ये बोलती है कि आदमी को पूरी जीवन सीखते रहना चाहिए। इवन कि मरने से कुछ समय पहले तक भी आदमी सीखता है और सीखते रहना चाहिए। ये सिर्फ एक बताता है, बौद्ध धर्म बताता है। और ये अपने विचारों में निरंतर परिवर्तन लाने की बात भी करता है कि आप अपने विचार जो है पुरातन विचारों को जब लगे कि ये पुराने पड़ गए हैं, इसको क्या करिए, छोड़ दीजिए। तो ये पहला है बुद्धि यानी कि ज्ञान यानी कि नॉलेज। इसके बेस को क्या करना है, हमेशा बढ़ाते जाना है। बुद्ध कोई भगवान नहीं थे, हो भी नहीं सकते हैं। और देखो ईश्वर है या नहीं है इसको लेकर के डिबेट में पढ़ना ही नहीं है, ठीक है। सब लोग के अपने विचार हैं, तो हम लोग वहाँ पे जाते हैं। दूसरा हम लोग जो देखते हैं बुद्ध की शिक्षा है वो बोलती है साहस यानी कि करेज। साहस यानी कि करेज। साहस किस किस्म का, किस किस्म का साहस बताओ। देखो साहस का मतलब ये नहीं हुआ कि आप किसी से भीड़ लीजिए, ये नहीं हुआ कि आदित्य आए और हमारे कुर्सी पे बैठ जाए तो इसको साहस में हम लोग नहीं गिनेंगे, ठीक है। साहस जो है वो सिंपल है। साहस का ये मतलब हो गया कि अगर आप जीवित हैं, आपका जन्म हुआ है तो मृत्यु आएगी, ये एकदम अटल सत्य है कि मृत्यु आएगी। दूसरा क्या है, अगर आपका जन्म हुआ है तो आप कभी न कभी बीमार भी पड़ेंगे, आपके अंग भंग हो सकते हैं, आपके प्रियजन आपसे बिछड़ सकते हैं, लेकिन डरो मत। ये कौन कहता है? महात्मा बुद्ध कहते हैं कि जब जीवन है तो सब कुछ होगा। आपके प्रियजन आपसे बिछड़ेंगे, आपके जीवन में समस्याएं आएगी, कई तरीके की समस्याएं आएगी, हो सकता है कि कोई गंभीर बीमारी आपको जकड़ ले। ये कॉमन जीवन का एक चक्र है, तो डरो मत, कभी मत डरो, साहस रखो, ठीक है, साहस रखो। हो सकता है कि ये वक्त बीत जाए, हो सकता है ना बीते, जान चली भी गई तो क्या होगा। निरंतर प्रकृति में तो लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, सब कुछ है, तो क्या है, डरो मत। ये क्या है, साहस रखो, डरो मत। जो होता है उसको स्वीकार करो और अपने कर्तव्य पथ पर टिके रहो। कर्मकांड मत करो। ये नहीं कि कोई अगर कोई समस्या आई तो हवन करने लगे, पूजन करने लगे, दो चार बार अगर अगर एग्ज़ाम दिया है तो हो सकता है कि कभी रिजल्ट अपने अनुकूल न रहे, तो क्या करना है, डरना नहीं है। ये कौन बताता है? बौद्ध अपनी शिक्षाओं में बोलते हैं, बुद्ध अपनी शिक्षाओं में बोलते हैं कि डरो मत, जो भी कुछ होगा ना उसका साहस के साथ क्या करना है, सामना करना है। ये क्या बोलते हैं, बुद्ध बोलते हैं। तो ये दोनों समझ में आ गया। और तीसरा शिक्षा जो है ना, तीसरा शिक्षा वो जो बौद्ध देते हैं, वो बुद्ध देते हैं, वो देते हैं इसकी शिक्षा, वो उसको बोलेंगे करुणा। करुणा, ठीक है, कई नामों से जानते हैं, कॉम्पेशन वगैरह जो भी नाम है उसके नाम से इसको जानते हैं। करुणा यानी कि जो भी प्राणी है उसके प्रति क्या है, मन में दया भाव रखना। कोई दुश्मन भी है उसके प्रति भी दया भाव रखना। कोई व्यक्ति है, हो सकता है कि उसके साथ, उसके विचारों के साथ हम सहमत ना हो, लेकिन उसके प्रति भी क्या अच्छे विचार रखना, करुणा का भाव रखना। ये नहीं कि आप अपने मन में किसी किस्म का नफरत पाल के चलिए, ऐसा नहीं है। अपने मन में कभी भी नफरत नहीं रखना है, किसी भी किस्म का नहीं। जैसे कई बच्चे होते हैं ना, क्लासरूम में बदमाशी कर देते हैं, कई बार लगा भी देते हैं थप्पड़। वैसे टेक्निकली भी गलत है और न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत भी बच्चे को पिटाई करना जो है वो गलत है, तो अब छड़ी नहीं रखते हैं पास में। लेकिन क्या होता है कि कई बार जो है ना बच्चों को पीटना ही पड़ता है तो हाथ से ही पीट देते हैं, लेकिन इतना नहीं पीटते हैं कि बहुत चोट लग जाए, एक प्रतीकात्मक होता है ताकि वो लगे, ठीक है। तो ये क्या है, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि हम उसको तुरंत ही वहाँ से उसके प्रति दुश्मनी का भाव आता है, कभी नहीं। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि मैंने इंजीनियरिंग कॉलेज में भी दस साल पढ़ाया उस, और बहुत अर्ली एज में पढ़ाया कि कोई बच्चे थे वो कई बार उल्टा बोल जाते थे, तो कभी उनके प्रति मन में इस तरह का भाव नहीं रखा। या कई बार जो साथी या कलीग होते हैं वो भी कोई फिजूल बात बोल देते हैं, या कई बार परिवार में है, परिवार के जो सदस्य हैं वो भी कोई फिजूल की बात बोल देते हैं, तो ऐसा नहीं रहा है कि उसको मन में रखे रहें, ठीक है। उसको क्या करते हैं, एक करुणा का भाव का मतलब ये हो गया कि किसी ने कुछ फालतू बात बोल भी दिया है, उसके प्रति अपने दिमाग को नहीं एडजस्ट करके उसके प्रति भी एक प्रेम का और दया का भाव रखना, ठीक है। हो सकता है किसी की कोई परिस्थिति रही हो, कोई मानसिक स्टेज रहा हो जिस समय उसने क्या किया, फिजूल बोल दिया, तो उसके प्रति नहीं कि मन में उसको घुलाते रहें। जैसे पेरेंट्स हैं, कई बार बच्चे को कुछ उल्टा बोल जाते हैं, तो ऐसा नहीं है कि उन्होंने बच्चे को उल्टा बोला। होता क्या है, कई बहुत सारी परिस्थिति होती है जिस परिस्थिति में वो बंधे होते हैं। कई बार टाइम पे पैसे नहीं आए होते हैं, घर का खर्च ज़्यादा होता है, कई बार बच्चों के कोई और मामलों से चिढ़े होते हैं, कई बार उनको उनके और सीनियर्स ने डांटा फटकारा होता है। तो ऐसी चीज़ों को हमें क्या है समझे जाने की ज़रूरत है कि कोई भी व्यक्ति, ये बुद्ध ही बोलते हैं, बुद्ध की लंबी टीचिंग्स है, उसी में ये बोलते हैं कोई भी व्यक्ति है ना, वो अपनी परिस्थितियों से घिरा हुआ होता है और अपनी परिस्थितियों से घिर के वो कई बार ऐसा व्यवहार दूसरों के साथ करता है जैसा व्यवहार उसको खुद नहीं करना चाहिए, और वो अपने आप में इतना उलझा होता है कि इसके प्रति वो ध्यान नहीं दे पाता। लेकिन ऐसे व्यक्ति से जो अपने में ही बहुत उलझे हुए हैं, हमें कैसे पेश आना है? करुणा के साथ पेश आना है। किसके साथ? दया भाव के साथ पेश आना है। तो ये हमें कौन बोलते हैं? महात्मा बुद्ध अपने टीचिंग्स में बोलते हैं। इसलिए हर स्टूडेंट को महात्मा बुद्ध की ये टीचिंग्स जो है वो अपने में आत्मसात करके रखनी चाहिए। दूसरा है, हम बात करेंगे वो इस्लाम की बात हम लोग फिर बाद में करेंगे। अभी तुरंत ही मान लो एक बार बुद्ध की और एक बार इस्लाम की बात करें तो लोग बच्चे क्या है उलझ जाएंगे, तो हमें इसको उलझाना नहीं है। फिर हम लोग जो है नेक्स्ट जो क्लास है उसमें हम लोग इस्लाम की बात करेंगे। उम्मीद है क्लास में कुछ समझे होंगे। इसमें काम की बात यह है कि हमेशा से तुम लोग पढ़ते आ रहे हो कि बहुत बड़ी मात्रा में चीनी यात्री भारत आते थे। चाइनीज़ पिलग्रिम्स हमेशा से, आज से नहीं, हज़ारों साल से भारत आते रहे हैं। और भारत आते हैं तो आखिर क्यों आते हैं चीनी? देखो, बौद्ध धर्म की जो टीचिंग्स है वो चाइना पहुंची। जब चाइना पहुंची तो वहाँ के लोगों का बौद्ध धर्म के प्रति बहुत रुझान जगा, पूरे वर्ल्ड में बौद्ध धर्म फैला। भारत में क्यों सिकुड़ गया इसका अलग स्टोरी है, इसके प्रति हम लोग इसके चर्चा फिर कभी करेंगे। लेकिन चाइना में और बाकी जगह पे बौद्ध की जो टीचिंग्स है ना, उससे उनको बहुत फ़ायदा हुआ। पहला फ़ायदा ये हो गया कि साइंटिफिक अप्रोच है, जो पहला जो कॉन्सेप्ट था बुद्धि, नॉलेज बेस को बढ़ाते रहना, ये नहीं कि जो नॉलेज है उसके ऊपर स्टेबल हो जाना, ये नहीं कि पुरानी एक मान्यता को हमने पकड़ा और उसी को एकदम सत्य मान लिया कि नहीं नहीं हमारे तो परनानी परदादी भी सिंदूर करती थी, अब तो सिंथेटिक सिंदूर आ गया तो भी हम करते रहेंगे, नहीं तो हमारा तो घर परिवार ही उजड़ जाएगा। ठीक है, ऐसा नहीं होता है, ऐसा हो भी नहीं सकता है। साहस का ये वो साहस का ये वो जा रहा है, विपरीत जा रहा है। कोई रिश्ते बने हैं तो टूटेंगे भी ना, वो स्वाभाविक है, प्रकृति का चक्र है, पहले टूटे बाद में टूटे, लेकिन हर हाल में टूटना ही टूटना है।
कोई भी है वो हमेशा रहने के लिए नहीं है, तो साहस से सामना करना है। तो चाइनीज जब यहाँ आते थे तो यहाँ पर आने के बाद उनके साथ सबसे समस्या जो होती थी कि वो बौद्ध धर्म के कठिन ग्रंथों को समझ नहीं पाते थे। तो उसको समझने के लिए कि इसको समझे कैसे, वो भारत आते थे और यहाँ से यहाँ के जो बौद्ध के बड़े बड़े जो विद्वान थे और जो किताबें थी उससे वो सरल भाषा में बौद्ध धर्म को समझना चाहते थे। तो बौद्ध क्या है, धर्म नहीं, वो धम्म बोलेंगे उसको, धम्म, सब धम्म ही है ना, कोई धर्म होता क्यों है बताओ। वो हमें सिखाता है way of living, way of living सिखाता है कि हम कैसे जीते हैं, कैसा है वो तरीका है। हिंदुइज्म क्या है, वे ऑफ लिविंग है कि सुबह सुबह उठना, नहाना धोना, अपने काम पे चलना, ठीक है, रेगुलर वे में किसी के प्रति, प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखना, ये सब हिंदुइज्म है। बाकी किसी धर्म में जब बिजनेस आ जाता है ना तो उसका स्वरूप चेंज हो जाता है, समझ रहे हो ना। बिजनेस जब आता है तो क्या होता है, वो स्वरूप चेंज होता है, डराने लगते हैं कि रविवार के दिन पीपल के पेड़ में को नहीं उखाड़ना चाहिए, ठीक है, सुना है किसी से, ये हो गया तो वो दोष हो जाएगा, वही ठकुआ खा लिया उससे पहले तो ये परेशानी है, ये पाप लिखा जाएगा। तो ये सब है ना, डराते हैं। तो डराते क्यों हैं? बहुत सारे देखो कि मंदिर वगैरह पर भी कई सारे डराते हैं, शादी ब्याह में भी खूब डरा डरा के शादी करते हैं कि अरे अगर यहाँ पे कम कमी रह गई तो हो सकता है जोड़ा टूट जाएगा। अरे बहुत विधि विधान से भी जिनकी शादी हुई है उनकी भी शादियाँ टूटी है, ठीक है, वाइफ मरी है या हस्बैंड मरे हैं। कई बार तो देखो कि डीजे बज रहा है और डीजे के धुन के कारण या तो लड़के की डेथ हो गई या लड़की की डेथ हो गई। तो हमें अपना नॉलेज बढ़ाते हुए ये देखना है कि हमें ऐसा कौन सा एक्ट है जिसको हम लोग को नहीं करना है, ठीक है। कुछ पूछना भी है?